श्री राजपूत Karni Sena के भारी विरोध के बाद Release हुई संजय लीला भंसाली की Film Padmaavat बॉक्स ऑफिस पर धूम मचा रही है। Release के पहले दिन 19 करोड़ की कमाई करने के साथ साथ ये Film 100 करोड़ क्लब में शामिल हो गई है। इसी बीच खबर है कि Karni Sena के इतिहासकार पैनल के दो सदस्यों ने Film को ग्रीन सिग्नल दे दिया है। दोनों इतिहासकारों ने सोमवार को बेंगलुरु में Film देखी थी। राजस्थान के दो प्रमुख इतिहासकार आर एस खंगारोत और बी एल गुप्ता ने सोमवार को बेंगलुरु में ये Film देखी थी। बताया जा रहा है कि उन्होंने ये Film आध्यात्मिक गुरु श्री श्री रविशंकर के कहने पर देखी, जिसके बाद दोनों ही इतिहासकारों ने किसी विवादित चित्रण से इनकार करते हुए इसे एक बेहतरीन Film का करार दिया है। खंगारोत और गुप्ता के अनुसार राजपूती शौर्य और Padmaavat का Film में बेहतरीन तरीके से फिल्मांकन किया गया है। परंपराओं को समझने के लिए हर क्षत्रिय को ये Film देखनी चाहिए। इतिहासकार आर एस खंगारोत श्री राजपूत सभा द्वारा संचालित एसएमएस कोचिंग सेंटर के डायरेक्टर हैं और professor B L Gupta Rajasthan university में इतिहास विभाग में प्रमुख हैं। दोनों ही सेंसर बोर्ड के चेयरमैन की ओर से गठित छह इतिहासकारों की कमेटी में शामिल थे। इन दोनों के अलावा जयपुर के रोशन शर्मा, दिल्ली के कपिल कुमार, मेवाड़ राजघराने के विश्वराज सिंह, जगमाल सिंह भी इस पैनल में थे। Padmaavat मलिक मोहम्मद जायसी के महाकाव्य Padmaavat पर आधारित Film है। ये Film पिछले सप्ताह 25 जनवरी को Release हुई है। 150 करोड़ के बजट में बनी संजय लीला भंसाली की ये Film राजपूत Karni Sena के विरोध के चलते सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद भी राजस्थान में अभी तक Release नहीं हुई है। तो दोस्तों, आपके इस Film के Release को लेकर क्या विचार है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और खबरों के लिए सब्सक्राइब करें बॉलीवुड JUNCTION।